दूप के कारण क्या घरम हो जाता ता हुद इस वज़ए से पानी देना चाहिए तो इस वज़ए से मैं न Master Ram लोग को पानी ऐसे देना चाहिए, तो मतलब इस इक रीजिन है पानी देनी का और जिस पहदे में अलइडी मिट्टी मॉइस्तम में पानी ना दे क्योंकि जो मिट्टी है हमारी गरम हो जाएगी एक बार जहां से गरम हो जाती है तो वहां से फिर क्या होता है कि वह प्लांट से मिट्टी गरम हो गई तो जो प्लांट से वह मिट्टी गरम हो जाने के वज़ए से जड़े जो है वह जलना स्टार्ट हो जाएंगा अब सड़न यहाँ पैने है जुक्तों इसमें होगा इस हो गरम दूब होगा उसके जो रूटे ही सकी मिटि मुटि had ic Même कि एसमें आयं पुरह मतलब ऑप उसके कारण जो पांडेगा फर्षग कतने ब्युत को जल जयाएंगे तो फिर 색깔 प्लांट की। जड़े खराब हो जाएगी तो प्लांट जीरे दीरे बहुत लोगों के क्वेरी आजकल आ रही है मेरे पास की गर्मियों में जो उनके पौधे हैं वो कैसे एकडम से सूखने स्टार्ट हो जा रहे हैं तो इस एक रीजन हो सकता है पानी का जो आप अधिक कम करके डाल रहे हैं तो इस बीर ही जनो सकता है तो ऐसा मत सूचिए अपने दिमाग में कि गर्मी है तो पानी बहुत चाहिए ऐसा कुछ नहीं है गर्मी है तो बहुत पाई पाई पॉदों को बट उसके रीपार्मेंट के को डिजिए कि प्लांट को क्या जरूरी है आपको मिटी एकडम हां हर वक्त रूटीन में उठे हैं पाई पुठा है पानी देना स्टाट कर दी है एक लाइन से जारे पॉदों को ऐसा कुछ कुछ कंपल्सरी नहीं है आपको बस यह ही कहने वाला है जैसे यह जो प्लांट है इसमें इसकी मिटी मॉस्ट है और इसकी मिटी ड्राय है तो मैं इसमें पानी नहीं देने वाला वैसिकली मैं इसमें पानी दूँगा क्योंकि इसकी मिटी ड्राय हो चुकी है और इसकी मिटी अभी वेठा है अगर मैं वापस इसमें पानी दूँगा तो फिर वही सारे लॉजिक जो आपने आपको मैंने बताया वही सारे लॉजिक फिर से क्लाइबिंग कर रहे हैं वैसे ये भी क्लाइब करके अच्छे से फ्रूटिंग दें आप देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है ये तो खहर बात की बात है तो जिस पौदों में आपको पानी ना लगे उसे मत दीजिए मतलब बस यही सारी लॉजिक है और मिट्टी आप